नमस्कार, आप देख रहे हैं jansandesh times और मैं हूं आपके साथ रुचि। हमारे देश को प्रदूषण मुक्त बनाने के लिए भारत सरकार की ओर से लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। वहीं उत्तर प्रदेश सरकार भी इस कदम में आगे बढ़ रही है। यूपी सरकार पर्यावरण संरक्षण और नदियों को प्रदूषण से मुक्ति दिलाने की योजनाओं को आगे बढ़ाने की दिशा में कार्य करते हुए लखनऊ वासियों को एक और सौगात देने जा रहा है, जिसके चलते खुर्रम नगर में एक कार्यक्रम किया गया, जिसमें उत्तर प्रदेश सरकार के नगर विकास मंत्री आशुतोष टंडन और महापौर संयुक्ता भाटिया मौजूद रहीं। बता दें कि नगर विकास मंत्री आशुतोष टंडन द्वारा नाले में परिवर्तित वर्तमान कुकरेल को गोमती प्रदूषण इकाई द्वारा पुनः नदी में परिवर्तित करने की योजना पर कार्य प्रारंभ किया जा रहा है। यह नदी कुल 28 किलोमीटर की है, जो कि लखनऊ जनपद के ग्राम निवाजपुर दसौली के पास शुरू होती है और लखनऊ शहर के पेपर मिल कॉलोनी के पास समाहित होती है, जो कि नाले के रूप में परिवर्तित हो गई है। सड़सठ करोड़ की इस लागत की यह परियोजना अगस्त 2023 तक पूरा होने की संभावना है। यह परियोजना लखनऊ के प्राकृतिक सौंदर्य को भी निखारेगी और यहाँ के लोगों के लिए एक मील का पत्थर साबित होगी। अपने शहर से जुड़ी हुई और तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए jansandesh times.